Hi everyone, welcome back to Shaliniclasses. First of all good evening to everyone. कैसे हो दोस्तों? उम्मीद है आप बढ़िया होंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की, जहां पर हम करेंगे मैथ। आपका टाइम टेबल के अनुसार सब कुछ चल रहा है। पेपर वन आपका चार बजे हुआ था, अभी आपका मैथ हो रहा है। ये मैथ की क्लास आपको मिलेगी जहाँ पर आपका Chapter-2 स्टार्ट करूँगी। चैप्टर वन में एल सी एम एस सी की जो भी चीज़ें थी वो बताई और आपको एक अभ्यास प्रश्न भी करवाया था। प्लेलिस्ट बनी हुई है सभी सब्जेक्ट की, आप अपनी प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग जाया करिए और उसमें 2023 लिखा हुआ है। आप उस बैच को स्टार्ट करिए, उसी से नोट्स बनाइए, उसी से पढ़िए, उसी से क्रम वाइज चीज़ें आपको होंगी। हाँ, आप एडिशनल वीडियोस वगैरह देखना चाहते हैं फ्री ऑफ टाइम में तो आप देख सकते हैं, पुरानी क्लासेस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। पहला चैप्टर आपका L C M S C F था, सब कुछ बताया, बेसिक सिंपल आपको आता भी है। कुछ क्वेश्चंस और भी हैं करवाएंगे, लेकिन आप एक आध चैप्टर और आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे करके, फिर और भी चीज़ें अभ्यास प्रश्न कर लेंगे, काफ़ी टाइम रिविजन भी कर लेंगे। मैथ और इंग्लिश सारे सब्जेक्ट ज़्यादा करने हैं, मैथ और इंग्लिश थोड़ा ज़्यादा करना है, यही टारगेट लेके चलना है, ठीक है। तो ये आपकी क्लासेस है, Chapter-2 है, जिसमें हमको व्यंजक के बारे में पढ़ना है। किसके बारे में पढ़ना है? व्यंजक के बारे में पढ़ना है। व्यंजक के संबंधित कुछ संक्रियाएं हैं, कुछ ऑपरेशन है, जोड़ है, घटाना है, भाग है, गुणा है, ऐसे कुछ टॉपिक्स हैं जिनके बारे में पढ़ना है। तो हम ये कह सकते हैं कि जोड़ घटाना भाग तो अच्छे से जानते हैं, ठीक है। इसमें हमको सिंप्लीफिकेशन, सरलीकरण के बारे में भी काफ़ी कुछ पढ़ना है, तो वो भी हम आपको बताएंगे, करवाएंगे, प्रॉब्लम नहीं होगी। आपको एक्सप्रेशन पढ़ना है। दूसरे चैप्टर में एक्सप्रेशन दिया गया है, व्यंजन को हम यहाँ पे व्यंजक जो दिए गए हैं उनके बारे में जानेंगे। तो व्यंजक क्या है थोड़ा सा डिटेल समझ लेते हैं। तो कहेंगे कि जैसे कुछ ज्ञात राशियाँ अज्ञात राशियाँ होती हैं जिनका हम बीजगणित में प्रयोग करते आते हैं, वो चीज़ यहाँ पे हमको एक्सप्रेशन के रूप में प्रदर्शित करने रहते हैं। तो कह सकते हैं कि किसी संख्या और बीज कैसे सकते हैं, किसी कोई भी जैसे कोई संख्या आपको दी गई है, उसका आपको जोड़ करना है, घटाना करना है, गुणा करना है, भाग करना है, ऐसे ऑपरेशन हमको उन संख्याओं पे करने रहते हैं। तो कह सकते हैं कि संक्रियाओं का जो युक्त संख्याओं का एक समूह होता है उसको हम बीजी व्यंजक कहते हैं। परिभाषा मैथ में लिखने को तो कभी नहीं आती है, नेवर एवर, तो हमें बहुत परेशान नहीं होना है। बस हमको व्यंजक क्या है थोड़ा सा जानना है, व्यंजक कितने प्रकार का है, ऐसी थोड़ी थोड़ी बातें आपको जाननी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल यहाँ पर दिया हुआ है, आप देखिए मोहन ने एक्स प्रति एक्स रुपये प्रति की दर से, ठीक है, मोहन एक लड़का है, उसने एक्स रुपये प्रति की दर से आठ सेब और वाई रुपये के प्रति की दर से सात अमरूद खरीद लिए। वो लड़का मोहन, उसने जो है एक्स रुपये के हिसाब से आठ सेब खरीद लिया और वाई रुपये के हिसाब से उसने सात अमरूद खरीद लिए, तो उसके पास कुल कितने रुपए खर्च हुए? तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि मोहन के द्वारा खर्च किया गया सेब के लिए जो मूल्य है वो आठ एक्स के बराबर है और अमरूद के लिए जो खर्च किया गया मूल्य है वो सात वाई के बराबर है। यही बात ना, मोहन के द्वारा जो एक्स रुपए की दर से आठ सेब का मूल्य आठ एक्स रुपये हो गया और सात रुपये प्रति दर से सात अमरूद का मूल्य बराबर सात वाई रुपये हो गया। तो जब अतः ये कह सकते हैं कि कुल कितने खर्च हुए, तो हम सभी जानते हैं कि जो मोहन के द्वारा खर्च किया गया है वो हमारा क्या है, eight x plus seven Y, क्योंकि कुल मूल्य हम जब दोनों का खर्चा होता है उसको जोड़कर निकालते हैं। तो इसको हम क्या कहेंगे, जब हम इसको हम चाहते तो इसको आठ सात पंद्रह भी लिख सकते थे ना, क्यों आठ रुपये फिर खर्च हुआ सात रुपये, तो आठ सात पंद्रह होता है, ये भी तो लिख सकते हैं, ये क्यों नहीं लिखा, ये फिर हमारा अर्थमेटिक ऑपरेशन में आ जाता। लेकिन हमको यहाँ पे अर्थमेटिक नहीं देखना, हमको बीजगणितीय व्यंजक को देखना है। तो बीजगणितीय व्यंजक में जब हमको इसके एक्स रुपये के सापेक्ष है, ये वाला वाई रुपये के सापेक्ष है, तो eight x plus seven y इसका टोटल खर्च होगा। और इसी को हम ये जो यहाँ पर ए एक्स और यहाँ पर ये जो वाई है, ये आपको क्या दर्शा रहा है, ये आपको बीजी व्यंजक प्रदर्शित कर रहा है, इसीलिए यहाँ पे एक्स और वाई लगा हुआ है, हम इसीलिए इसको पंद्रह नहीं लिख सकते हैं। आई बात समझ में? चलिए तो आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ देखते हैं कुछ और चीज़ों को। तो यहाँ पर आपको पता है बीजी व्यंजक का जोड़, घटाना, गुणा, भाग, ये सारे ऑपरेशंस करने होंगे और ये सारे ऑपरेशंस मैं बताऊंगी आपको, आराम से एक एक पॉइंट क्लियर करवाऊंगी, बहुत प्रॉब्लम नहीं है। हम अगर देखिए, मैं आपके टाइम टेबल जो शेयर की हूँ वो तो है ही है, लेकिन मैं आपकी मैथ टाइम टेबल के अकॉर्डिंग से ज़्यादा भी करूँगी, ठीक है। जहाँ तक होगा कि आपके कुछ दिनों बाद, अभी नहीं, पंद्रह अगस्त के बाद से आप लोग पहले कॉन्टीन्यूटी हो जाओ, पहले आप लोग कॉन्टीन्यूस सौ के रेंज में आओ, पढ़ो, समझो। तो मैं मैथ का जो टॉपिक है, मैथ मैथ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इंग्लिश से। इंग्लिश बहुत आसान है, कर लोगे, कोई बहुत बैक नहीं लगती है, सब कर जाते हैं। मैथ में ही दिक्कत होती है, तो मैथ डेली कर दूंगी मैं, तीन क्लास कर दूंगी, मैथ डेली कर दूंगी मैं, लेकिन पहले आप लोग की प्रेजेंस बढ़ेगी तब, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अच्छा एक बात और, बात वो है कि जैसे यहाँ पर ये है कि ये जो व्यंजक होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक सजातीय होता है, एक विजातीय होता है। ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, ज़रूरी नहीं कि हर बात मैथ में लिखी ही हो। दो प्रकार के व्यंजक होते हैं, एक हमारा सजातीय व्यंजक होता है, ठीक, क्या होता है, सजातीय होता है, जिसको हम होमोजेनस कहते हैं, यहाँ पर होमो लिख लेना। एक हमारा विजातीय होता है, ध्यान रखिएगा, भूलिएगा नहीं, एक सजातीय एक विजातीय, जिसको हम एक को होमो और एक को हेट्रो बोलते हैं। हेट्रोजेनस टर्म होता है, विजातीय पद होता है, सजातीय पद होता है। अब जैसे ये बता सकते हैं कि सजातीय पद क्या होता है, विजातीय पद क्या होता है, तो कह सकते हैं, जैसे मैं आपको बताऊं तो आपको ये लिखना, ये ऐसे लिखा है, मैं लिख रही हूँ, ध्यान से देखिएगा, two x plus seven y plus तीन एक्स, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कई टर्म दिए गए, तीन पद दिए गए, एक पद आपको ये है, एक पद आपको ये है, एक टर्म आपको ये दिया गया है। लेकिन ये कह सकते हैं कि पहला पद, ये पहला वाला और ये लास्ट वाला सेम है, सेम है, सेम है कि नहीं? बोलिए कि ये सेम है या नहीं सेम है? हाँ बिल्कुल सेम है। क्यों सेम है? क्योंकि इसका जो वेरिएबल है, जो इसका एक्सप्रेशन व्यंजक है वो भी एक्स है और इसका व्यंजक भी एक्स है, लेकिन ये बीच वाले का वाई है। तो ये कहेंगे कि पहला पद और तीसरा पद समान है, जिसकी वजह से दोनों में यक्स को प्रयुक्त किया गया है, यक्स को यूज़ किया गया है। इसी वजह से ये दोनों पद दो एक्स और तीन एक्स ये जो है वो होमोजेनस टर्म है, वो सजातीय पद कहलाते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना होगा। और ये जो बीच वाला है ये आपका विजातीय पद है, क्योंकि ये दोनों में से समान बिल्कुल भी नहीं दिया हुआ है। अब जैसे अभी और रुकिए, अभी आपको आगे इसके और भी सवाल है वो सब मैं मतलब करवाऊंगी, लेकिन कुछ चीज़ें यहाँ पर है जो मुझे आपको ऐसे ही बतानी है जिनके कभी सवाल नहीं आते, इसलिए मैंने नहीं लिखा है। ठीक है, आपको बता रही हूँ, पूरा वीडियो ध्यान से सुनिए और समझिए। अब देखिए, अब जैसा ये है दिया हुआ है five x plus two y plus six x, ज़रा जोड़िए जल्दी से, जल्दी से ऐड करिए, क्या होगा हम सभी जानते हैं। आपको यहाँ पर सजाती विजाती दोनों को इंक्लूड करके एक सवाल दी गई, एक्सप्रेशन दिया गया है। ठीक है, अब इसको आपको सॉल्व करना है, ऐड करना है। आपको पता है कि हमेशा समान का समान चीज़ें ही ऐड होंगी, तो ये समान टर्म है, ये समान टर्म है, तो दोनों को जब ऐड करोगे तो ग्यारह एक्स आएगा और दो वाई ऐसे का ऐसे लिख देंगे, ये सॉल्व हो गया। तो इस तरीके से आपको अलजेब्रा के सवाल आएंगे और इस तरीके से जोड़ आपको बहुत ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलेगा, एक दो ही नहीं मिलेगा। इसको ध्यान रखिएगा कि सिर्फ एक या दो ही आएगा आप कर लोगे, नहीं नहीं, ऐसा नहीं होने वाला। अब जैसे इस तरीके से आप और बहुत सारे सवाल हैं, जैसे आपको यहाँ पर दिया है पाँच वाई, ठीक है, आपको दिया है आठ वाई प्लस आपको दिया है सात वाई, ठीक, इसको जोड़ना हो तो आप आराम से वाई वाई तीनों टर्म आपके समान है, जोड़ दीजिए। जोड़ लेंगे कि नहीं जोड़ लेंगे? कोई प्रॉब्लम होगी नहीं ना, आराम से आपके आंसर्स निकल आएंगे। तब आपको ये सीखना होगा, आपको ये सीखना होगा, तब आप इसको कर पाएंगे। तो इस तरीके से इसको जोड़ना आसान हो गया, भाई तीनों टर्म सेम दिए थे। अब अगर इसी की जगह पे आपको कुछ ऐसा दिया हो five y plus two y plus eight x, तो क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड करेंगे, seven y plus eight x हो जाएगा, आपका एक्सप्रेशन सॉल्व हो गया, आपको एक नंबर आसानी से मिला हो गया। इतना इजी फिलहाल तो नहीं आता, लेकिन समझो तो शुरुआत हम बेसिक तो नींव जो रखते हैं वो छोटे से ही तो रखते हैं, नहीं तो आएगा कैसे। क्लियर है? तो अब चलिए, अब इतनी बात मैंने आपको सजाती व्यंजक क्या होता है, विजाती, मैं आप सभी से पूछूंगी कुछ दिन बाद, आपका लाइव टेस्ट मैं मैथ का लूँगी जिसमें मुझे सिर्फ सवाल लिखने नहीं रहेंगे, कुछ भी मैं नहीं, सिर्फ सवाल लेकर मैं आऊँगी, आंसर नहीं लिखा रहेगा, आप सभी मुझे आंसर सॉल्व करके बताएंगे, फिर मैं आपको नेक्स्ट उसका सोल्यूशन बता दूंगी। लेकिन उस वक्त लाइव क्लास में मैं बिल्कुल भी कुछ भी नहीं लिखूंगी, सिर्फ आपके आंसर चेक करूंगी कि कौन सही कर रहा है। तो ये ध्यान रखिएगा। इस तरीके से आपको दोनों टर्म के सवाल होंगे। और ये जो यहाँ पर आपको जोड़ दिया है, ये घटाना है, ये गुणा है, ये भाग है, ये चार के चार ऑपरेशन है, जो आपके विधि व्यंजक की संक्रियाओं के साथ होंगे, सबके एक एक दो दो पॉइंट होंगे, जिसमें चार पाँच छः छः क्वेश्चन आपको सॉल्व करने होंगे सिंपल सिंपल तरीके से। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आई? तो ये आपकी डेली मैथ करनी है, इसलिए छोटी छोटी क्लासेस हम करेंगे, दस दस मिनट पंद्रह पंद्रह मिनट की क्लासेस करेंगे और सभी सब्जेक्ट की लगातार तीन चार क्लासेस करेंगे, क्योंकि अगर यूपी टेट का मुझे पूरा उम्मीद है कि चर्चा चल रही है, यूपी टेट आएगा तो आप लोग को देना होगा, बिल्कुल देना होगा, यही मौका रहेगा, नहीं तो फिर कब होगा इसका पता नहीं रहेगा। इसलिए जितना जल्दी मैं कोर्स कवर करवा दूँगी उतना आपके लिए बहुत अच्छा होगा। ठीक है, उस वक्त बहुत लाभ देगा। चलिए, तो पहला हम जो ऑपरेशन हमें पढ़ना है वो एडिशन ऑफ एक्सप्रेशन पढ़ना है। ठीक है, आप देख रहे हैं एडिशन ऑफ एक्सप्रेशन पढ़ना है, जिसको हम व्यंजकों का जोड़ कहते हैं। आज जोड़ जानेंगे, फिर घटाना, फिर भाग, फिर गुणा, ऐसे करके एक एक टर्म को जान लेंगे। तो जोड़ जो ऐड है, ए डबल डी ऐड हमें आता है, सभी को आता है। मैं बेसिक से धीरे से इसलिए पढ़ा रही हूँ क्योंकि मैं उन बच्चों को पढ़ाती हूँ हमेशा जिनको बिल्कुल मैथ का एम नहीं आता। जिन्हें आता है वो वेल एंड गुड है, टू गुड है, आराम से कर लें, चाहे वो गर्ल्स हो चाहे बॉयज़, सब कर लें। जिनको बिल्कुल नहीं आ रहा है मैं उनको सिखाने का टारगेट रखती हूँ ताकि वो बच्चे कर लें और उनकी बैक ना लगे। तो ये ध्यान रखो, जैसे आपको ये दिया हुआ है, ठीक, सिंपल सा सवाल है, आंसर दिख रहे हैं मुझे मालूम है। अब सवाल सॉल्व करने बेसिक से हैं तो आंसर तो दिखेंगे ही। अब जैसे यहाँ पर आपको जोड़ के बारे में दिया गया है तो सिंपल है, कुछ नहीं, आपको दो आपको टर्म दिए होंगे, आपको दोनों को जोड़ना होगा। तो पहला टर्म आपको दिख रहा है कि three x y plus two y plus z दिया है पहला टर्म। दूसरा टर्म आपको five x plus three y दिया है। आराम से दोनों को जोड़िए, जरा लगाइए क्या होगा। चलिए सॉल्व करिए, बहुत आसान है, वेरी इजी है, आपको कुछ करना ही नहीं है। आप ऐड करिए ना, जेड का जेड उतार दीजिए, कुछ एक्सप्रेशन के साथ कोई सिंबल नंबर नहीं उतार दीजिए, आपका सिंबल समान है। हाँ, टू वाई ऊपर थ्री वाई नीचे, तीन दो पाँच वाई हो गया, एक्स वाई ऊपर है एक्स वाई नीचे है, तो फाइव एक्स वाई और थ्री एक्स वाई जोड़े एट एक्स वाई, तो आपका राइट आंसर निकला eight x y plus five y plus z. It's very simple and very easy. तो इस तरह के सवाल आपके हैं। दूसरा आप चलिए और लगाइए, दिए लगाइए, ये देखिए दिया है three x y plus two y plus z and दूसरा टर्म आपको दिया है five x y plus three y का योग। जल्दी से सॉल्व करिए कि क्या होगा। अगर योगफल निकालना हो, लगाना हो तो क्या लगाएंगे, ज़रा जल्दी से आंसर बताइए, फटाक से आंसर बताइए क्या आ रहा है। लगाइए, कॉपी पेन लेकर बैठिए, सवाल के एक्सप्रेशन के टर्म्स आपको दिए होंगे इस तरीके से। जैसे ये दो टर्म दिया, एक टर्म आपको three x y plus two y plus z दिया एक टर्म, दूसरा टर्म आपको five x y plus three y दिया है दूसरा टर्म। लेकिन इस तरीके से तीन टर्म भी दे दे सकता है, क्योंकि तीन संख्याओं का भी तो गुणा जोड़ होता है, भाग होता है, तो करना पड़ेगा, इसके लिए तैयार रहिए, ठीक है। लगाइए। तो हम सभी जानते हैं कि आपको, आप चाहिए तो इस तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं, आपका नंबर नहीं कटेगा, ठीक है। ऊपर नीचे एक्सप्रेशन को रख के, या आपको आप इस तरीके से एक्सपेंड करके फैला कर भी कर सकते हैं, नंबर नहीं कटने वाले। तो हम जानते हैं सॉल्व करिए तो ब्रैकेट ओपन हो गया, ठीक है। अब अब क्या बना, आपने ब्रैकेट को ओपन किया तो three x y plus two y plus z plus five x y plus three y, तो वाई वाई का टर्म एक साइड कर दो, एक्स वाई का एक साइड कर दो, जेड का एक साइड कर दो, क्योंकि प्लस के सिंबल आपको सब में दिए हैं तो हमने कर दिया। Three x y plus five x y एक साइड किया, टू वाई एक साइड, थ्री वाई एक साइड, जेड एक तरफ। अब ये दोनों ऐड हो गया, पाँच तीन आठ हो गया, आठ एक्स वाई, ये दो वाई तीन वाई पाँच एक्स, और ये आपको क्या समझ में आया? ऊपर का जो सवाल था वो भी यही था, नीचे का जो सवाल था वो भी यही था, था कि नहीं था? तो मतलब ये है कि इन जैसे क्वेश्चंस को ऐसे जो है एक्सप्रेशंस के सवाल दिए, इनको हम दोनों तरीके से लगा सकते हैं, उस तरीके से भी कर सकते हैं, इस तरीके से भी कर सकते हैं, हमारे लिए ही बढ़िया है। और जिस बच्चे को वो ऊपर वाला इजी हो वो वो लगा ले, जिसको ये इजी हो ये लगा ले, बस that fine. आगे बढ़िए, ये सॉल्व करिए। दिया है five x y plus four x y plus x y का योगफल। बताइए पेयर जितने भी हैं सारे के सारे आपके होमोजेनस टर्म हैं, सारे के सारे आपके सजाती ही हैं। जल्दी से सॉल्व करिए कि क्या होगा। तीनों व्यंजक यहाँ पर जो दिख रहे हैं वो सजाती दिख रहे हैं, क्योंकि तीनों के टर्म्स जो हैं वो x y x y x y हैं। हम सभी जानते हैं कि जब कभी भी ऐसे कोई आपको पेयर दिखें तो ये जो पाँच है, ये जो चार है, यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है जिसको हम हमेशा एक मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं? एक एज्यूम कर लिया जाता है। तो पाँच चार एक क्या है? कांस्टेंट वैल्यू है, नितांक है। क्या है? नितांक है। तो आप इसको क्या करो, एक्स वाई को बाहर रख दो, कॉमन ले लो और चार पाँच एक को ऐड कर दो, तो पाँच चार नौ एक दस, तो आपका राइट आंसर दस एक्स वाई आएगा। अगर दस एक्स वाई सभी का आ रहा है तो करेक्ट है, सिंपल है, समझ में आई बात सभी को। तो ये रहे आपके सवाल, ठीक है, समझ में आए बातें। चलो अब बात कर लेते हैं कुछ इनके ध्यान देने वाली बातें हैं। ध्यान देने वालों में बातों में ये है कि जब सभी पद ऋणात्मक होते हैं, हमें जोड़ भी दिया है और कह रहा है कि जो टर्म्स आपको दिए हैं वो सारे के सारे नेगेटिव में दिए हैं, ऋणात्मक संख्या में दिए हैं, तब हम कांस्टेंट को ऋणात्मक के चिन्ह से बिना जोड़े परिणाम के आगे नेगेटिव चिन्ह लगा देते हैं। हम क्या करते हैं फिर हम उसमें ये नहीं, जैसे जैसे मान लो आपको ये दिया है माइनस तीन A minus five A B और माइनस ए बी, तो माइनस ए बी की जगह एक होगा, पहले से पता है, ठीक। और आपका ये जो टर्म आपको दिया है ये भी आपको होमोजेनस दिया है क्योंकि A B A B A B तीनों में यूज़ हो रहा है। अब आप क्या करिए, तीनों को ऐड कर दीजिए, कांस्टेंट वैल्यू तीन है, पाँच है, एक है, तो पाँच तीन आठ एक नौ। उसके बाद जाके आगे चिन्ह लगा के ए बी लिख दीजिए। तो यहाँ पर राइट आंसर आप देख सकते हैं कि आपका ये नौ आएगा। यहाँ पर सिर्फ आपने जब तक ये जोड़ा, अब आपको जब यहाँ पर माइनस ए बी के फॉर्म में है तब माइनस नाइन ए बी। इस तरीके से सिंपल आप सॉल्व कर सकते हैं। आप ए बी में कंफ्यूज मत होइएगा, जैसे बड़ी सवाल दी हो, कोई बड़ा एक्सप्रेशन दिया हो, तब के लिए यह बात ज़रूरी है। आगे बढ़िए, दूसरा देखिए दिया है माइनस चार ए माइनस तीन ए माइनस आठ ए माइनस ए बी सी। अब इसमें कुछ कुछ चीज़ें अलग है क्योंकि ये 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 सेम है, लेकिन ये वाला अलग हो गया, ठीक।
हो गया कि नहीं हो गया? हाँ बिल्कुल हो गया। तो हम इसको छोड़ेंगे, बाकी शेष को कर लेंगे। तो हम चार प्लस तीन प्लस आठ प्लस ए बी सी। अब आपको क्या करना है? कुछ नहीं करना, अभी आपको सिर्फ जोड़ना है। आप नॉर्मली इसको जोड़ दो। हम यहाँ पे माइनस इसलिए नहीं लगाए क्योंकि हमने ए को लिखा ही नहीं है, सिर्फ हमने कांस्टेंट वैल्यू को लिखा हुआ है। अब आप क्या करिए, तीन को जोड़ दीजिए, चार तीन सात और सात और आठ, आठ क्या हो गया, सत्रह हो गया। अब आप क्या करो, सिंपली ऐड करो सत्रह प्लस ए बी सी, ठीक, नॉर्मल तरीके से। उसके बाद आप जैसे सवाल आपको दिए गए हैं, कुछ करना ही नहीं, आपका लास्ट जो आंसर निकल के आएगा, आपकी वैल्यू निगेटिव में यहाँ पर दी गई तो सत्रह के आगे माइनस लगा दो, ठीक है। और आपकी ये वैल्यू भी माइनस ए भी में दी तो इसके भी आगे आप माइनस लगा दो, सिंपल सॉल्व है। इसको बताने का मतलब सिर्फ यही इतना है कि जब कभी भी ऐसा सवाल आपको दिए हों और माइनस के टर्म में दिया हो और जोड़ करने को कह रहा हो, तो आप पहले सबसे पहले जोड़ दो और जोड़ देने का जितना आंसर आए उसके आगे जाके माइनस की माइनस लगा दो और जो भी एक्सप्रेशन रहे ए बी सी हो, होमोजेनस हो, हेट्रोजेनस हो, वो सिम्बल्स, वो जो वैल्यूज़ हो, एक्सप्रेशन की वैल्यू हो, वो लिख दो। यही इतनी बात आपको यहाँ पर समझाई और बताई जा रही ताकि आप गलतियाँ ना करें। क्या करें? ना करें, ठीक है। आगे बढ़िए। जैसे यहाँ पर देखिए दिया है आपको माइनस पाँच एक्स प्लस माइनस, यहाँ पे प्लस भी दिया है, यहाँ ब्रैकेट में माइनस भी दिया, फिर प्लस दिया, फिर माइनस दिया, प्लस दिया, माइनस दिया को सॉल्व करना है। तो इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हम सजातीय जितने भी पद रहेंगे उनको जोड़ देंगे। तो ये पाँच एक्स और ये चार एक्स है, सेम सेम है, ये दोनों अलग अलग है। हमने पाँच एक्स और चार एक्स को जोड़ दिया तो जोड़ा तो माइनस नौ एक्स आया। अब हम सोचे सोचेंगे कि plus minus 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 plus, तो ऐसे बड़े कंफ्यूज हो जाएंगे कि होता है ना कि प्लस माइनस माइनस होता है। अभी हमने जैसे यहाँ पर दिया है तो ये माइनस गिन लो, ये प्लस गिन लो, तो क्या करोगे, माइनस लगाओगे। उसके बाद ये माइनस है और एक माइनस है, माइनस माइनस प्लस करोगे तो उसके हिसाब से तो नाइन एक्स होना चाहिए ना, माइनस नाइन होना चाहिए। तो बच्चे यही गलती करते हैं। तो ये पता होना चाहिए कि जब ऐसे सवाल आपको दिए हो माइनस के टर्म में हो जोड़ करने को कह रहा तो जो पद है सो होमोजेनस उनको जोड़ दो। तो जोड़ दिया आपने तो माइनस नाइन एक्स आ गया। बाकी शेष जो आपके टर्म्स दिए हैं उनको जोड़ दो तो अब ये माइनस फाइव वाई हो गया। और टोटल को आप फिर कैसे लिख सकते हैं, माइनस नौ नौ एक्स माइनस फाइव वाई, इस तरीके से रिप्रेजेंट कर दो। आपके आंसर्स कभी भी गलत नहीं होंगे और आपके नंबर भी नहीं कटेंगे। ठीक है, बात समझ में आई, क्लियर कट में आगे बढ़िए। अब आगे देखिए एक सवाल और दिया गया है। दिया है five A plus four B plus three C एक term, five three A minus five B plus four C एक term, four A plus three B minus eight C एक टर्म। ऐड करना है, जोड़ करना है। तीन टर्म में व्यंजक दिया है, तीनों जोड़ दीजिए। एक क्रम में लिखिए, ए वाले एक साइड लिखिए, बी वाला एक साइड, सी वाला एक साइड। मा प्लस प्लस दिया है, ठीक है, और ये माइनस दिया है तो प्लस माइनस माइनस होता है तो चार तीन सात होगा और ये आठ है, आठ में से एक जाएगा, सात जाएगा, एक बचेगा, इसीलिए यहाँ पर सिर्फ सी लिख उठेगा।
अब ये माइनस में है, ये प्लस में है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पर आपका चार है पाँच है, पाँच बड़ा होता है चार से माइनस हो जाएगा, तो क्या बचेगा एक बी, एक बी है और दो बी, एक बी माइनस के साथ है, तो आप तीन में से एक माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, दो बी बचेगा। और प्लस दो बी क्यों लिखा है, क्योंकि तीन के साथ प्लस का सिंबल है। उसके बाद पाँच ए तीन ए प्लस ये, तो ये सब प्लस में है, तो पाँच तीन आठ और चार बारह, तो इसको सॉल्व करने पर आपका आंसर निकला बारह ए प्लस दो बी माइनस सी, जिसका आया उनका करेक्ट है। आगे बढ़िए, दूसरा सवाल दिया है दो एक्स की पावर चार प्लस तीन एक्स की पावर तीन y plus five x y की पावर थ्री माइनस नौ, एक टर्म इतना बड़ा। दूसरा टर्म दिया है माइनस चार एक्स की power four minus two x y की पावर टू एक्स की power three y plus seven x y की पावर थ्री प्लस फाइव, दूसरा टर्म। तीसरा टर्म दिया है सिक्स एक्स की power three plus y minus three x की power three plus two, add कर दो, जोड़ो जल्दी से, जल्दी से जोड़ो सभी लोग, फटाफट जोड़िए। जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया फटाफट लाइक भी करिए। मैथ की क्लास है, आपका नया चैप्टर स्टार्ट किया है, इसके पहले मैंने आपको इस टॉपिक के जो क्लासेस हुई थी, इस दो तीन क्लास आपको दी हुई थी, तो इस तरह की क्लास ज़्यादा होगी तो लाइक तो बनता है, एनर्जी नहीं तो क्लास कैसे हो पाएगी। चलिए लगाइए, देखिए फ्रेंड्स सिंपल है, जो जुड़े जोड़ दो, जो कटे काट दो, ठीक। सबको एक सीक्वेंस में लिखो, तो सबके टर्म वाले हमने एक साथ लिख दिए। अब हम क्या करेंगे, ये माइनस में है, अब ये माइनस हो जाएगा चार आएगा, और वो चार और ये दो, चार में से दो जाएगा दो आएगा, माइनस दो लिख देंगे क्योंकि माइनस चार आएगा ना, माइनस नौ बड़ा है। उसके बाद ये पाँच, ये पाँच, ये प्लस कर दो तो सात पाँच बारह हो जाएगा, और बारह में से तीन को माइनस करोगे तो नौ एक्स की पावर एक्स वाई की पावर थ्री आएगा, ठीक। फिर उसके बाद यहाँ पे प्लस माइनस है, तीन में से दो जाएगा तो एक बचेगा, और यहाँ पर ये प्लस में दिया है वो भी प्लस में है तो छः के एक सात हो जाएगा, सात एक्स की पावर तीन, एक्स की पावर तीन वाई हो जाएगा, और ये आपका चार में से दो माइनस करोगे तो दो माइनस दो एक्स की पावर फोर आएगा। सिंपली लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। इसमें आपको पावर को जोड़ना घटाना नहीं, पावर वैसे का वैसे ही रहेगी, पावर से कोई मतलब नहीं होगा, सिर्फ एक्सप्रेशन और जो कांस्टेंट वैल्यू है वही ध्यान रखना है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट लगाइए। नेक्स्ट दिया है nine x y minus four x minus five x y plus seven x minus x y. आराम से जो कटे काट दो, ना कटे छोड़ दो। तो देखो ये एक्स वाई है, ये एक्स वाई है, ये एक्स वाई है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये नौ एक्स वाई प्लस में है, ठीक है, ये माइनस में है। अब हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, ये और ये यहाँ पर ये भी दिए, तो हम इसमें से इसको माइनस करेंगे तो नौ में से चार जाएगा तो पाँच आएगा, सिंपल, ये ध्यान रखना है आपको। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सेवन एक्स वाई का जो टर्म है वो आपका ऐसे उतार दिया गया है, और यहाँ पर ये आपका जो एक्स वाई दिया है, ये एक्स वाई दिया है, फाइव एक्स वाई, ये एक्स वाई, इसको जोड़ दिया गया है तो पाँच एक छः एक्स वाई हो गया है। और यहाँ पर minus five x y, sorry five x y minus six X Y plus seven x Y है, तो ये प्लस में है, ये प्लस में, सात पाँच बारह एक्स वाई हो गया और ये माइनस वाला टर्म यहाँ पर लिख दिए। तो राइट आंसर जो निकल के आया वो minus sorry twelve x Y minus six x. तो इस तरीके से छोटे छोटे सवाल आपको आएंगे और आपको सॉल्व भी करने होंगे। आपको इस तरह का जोड़ आएगा, घटाना आएगा, भाग आएगा, ठीक है, क्लियर है फ्रेंड्स। तो आज की मैथ की क्लास हमारी होती है ओवर, जो कि रात में नौ बजे हुई है। आप लोग देखिए, समझिए, पढ़िए, लिखिए। कोई प्रॉब्लम अगर होती है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, आप कमेंट बॉक्स में हमें बताएंगे, हम आपको सोल्यूशन देंगे। आपको बताना होगा कि यहाँ प्रॉब्लम है, ये चीज़ नहीं समझ पा रही, तो फिर समझाया जाएगा। आइए टाइम पर पढ़िए, एंजॉय करिए, सीखिए, बातें करिए, पूछिए, सवाल करिए, बेस्ट से बेस्ट पढ़िए। तब तक के लिए take care, bye bye, see you soon, keep smiling, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो।